Hello friends, good morning, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, सुबह की क्लास संस्कृत को कवर क्लास आती है, तो उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए एक बार फिर से आज आपको संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत संधि और समास के बिल्कुल इंपॉर्टेंट बेसिक क्वेश्चंस को कवर करेंगे। सभी क्वेश्चंस व्याख्या के साथ आपको 10 मिनट में कवर करा दिए जाएंगे। एक एक क्वेश्चन आप लोग अच्छे से देखिएगा, समझिएगा और पूरी क्लास को समझते हुए आगे बढ़िएगा। दोस्तों, अगर आपने पुरानी क्लासेस ना देखी हो तो उनको भी जरूर देखिएगा। ये आपका आज प्रैक्टिस सेट नंबर 8 है। इसके पहले 7 प्रैक्टिस सेट हम लोग संस्कृत के दे चुके हैं अलग अलग टॉपिक के, और 5 चैप्टर भी कवर करा चुके हैं। अगर आपने उन क्लासेस को ना देखा हो तो उन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, वहां पर जाकर उन क्लासेस को जरूर देखिएगा। और आज के इन 20 क्वेश्चंस को देखकर बताइएगा कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं, और अगर आपको कहीं कोई डाउट हो तो तुरंत आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, उमेश का संधि विच्छेद क्या होगा? उमेश का संधि विच्छेद हमने आपको बताया था, ए की मात्रा आए या फिर ओ की मात्रा आए, वहां पर आपको क्या करना होता है, आ और ई मिलकर के ए की मात्रा बना देती है। तो यहाँ पर क्या करना है, आ और ई देखना है किसमें बन रहा है, और ये आपका बन रहा है उमा प्लस ईस, इससे आपका बन जाता है शब्द उमेश। उमेश शब्द में अब संधि पूछ दी जाए तो स्वर संधि तो सबको पता होगी, लेकिन स्वर संधि के अंतर्गत जब पूछ दिया जाए तो गुण संधि होती है। ए ओ इन प्रकार की मात्राएं जब भी आपको मिलेंगी संधि के बाद के शब्द में, ऐसे शब्दों में, तो वहां आपकी गुण संधि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। और गुण संधि का सूत्र होता है आदि गुणः। क्वेश्चन नंबर सेकंड, धनेशः में संधि विच्छेद कीजिए। ऊपर जैसे उमेश था, सेम टू सेम वैसा ही धनेश है, लेकिन धनेश में आपको एक बात याद रखनी है, धना प्लस ईस नहीं होगा, धन प्लस ईस होगा, ठीक है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, गुण संधि हो जाएगी। और उसी प्रकार से ए की मात्रा लग रही है तो गुण संधि का उदाहरण हो जाएगा। धन प्लस ईसा, ये आपका सही ऑप्शन बिल्कुल हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। महोत्सव का संधि विच्छेद क्या होगा? ऊपर आपकी ए की मात्रा आ रही थी, यहाँ आपकी ओ की मात्रा आ रही है। तो हमने आपको बताया चाहे ए की मात्रा आए या ओ की मात्रा आए, दोनों में आपकी कौन सी संधि होती है, गुण संधि होती है। लेकिन जब ओ की मात्रा होती है उसका विच्छेद किस प्रकार से होता है, तो ओ की मात्रा बनती है आ और उ मिलकर के। अब ये छोटा बड़ा कुछ भी हो सकता है, बड़ा उ या छोटा उ, छोटा आ या बड़ा आ, दोनों प्रकार के हो सकते हैं। तो महोत्सव का सही संधि विच्छेद क्या होता है, महा प्लस उत्सव। इसका भी आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। महा प्लस उत्सव, इससे मिलकर बनता है महोत्सव। संधि का नाम यहाँ पर भी आपका हो जाएगा गुण संधि, याद रखिएगा। दोस्तों संधि टॉपिक हम पहले आपको बता चुके हैं, अगर आप लोगों को दोबारा पढ़ना हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आपको बहुत अच्छे ढंग से पूरी व्याख्या के साथ संधि टॉपिक कवर करा दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन, देव प्लस ऋषि में संधि होगी। देव प्लस ऋषि में कौन सी संधि होगी? तो देव प्लस ऋषि में होती है आपकी देव प्लस ऋषि, इससे मिलकर के बनता है अर।
अर आपका किस में आता है? अर भी आपका गुण संधि में आता है। तो इसका जो शब्द बनता है वो बनता है देवर्षि। देवार्षि नहीं होगा दोस्तों, देवर्षि। तो सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। रिर हट जाता है और अर लग जाता है, रा में हलंत होता है और ये रा इसमें सी में लग जाता है जाके, तो देवर्षि शब्द बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन, और यहाँ पर भी आपकी गुण संधि हो जाएगी। अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, टेन क्वेश्चंस आपको संधि के सिलेक्टेड क्वेश्चंस मिलेंगे। इसके बाद आगे के टेन क्वेश्चंस आपको समास के मिलेंगे, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस हैं। इसके बाद की क्लास जो आएगी उसमें आपको संस्कृत के समास विग्रह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लेकिन पहले बेसिक ज्ञान होना बहुत ही जरूरी है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव, फलानि ज्ञानम न्यानय में संधि विच्छेद कीजिए। फलान्यानय, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? तो दोस्तों या या के पहले ना लगा हुआ है, यानी कि या आपका किसमें आया था, या के पहले आधा व्यंजन किसमें आया था, यण संधि के अंतर्गत आया था। एक बात और आपको याद रखनी, या जब आता है यानी कि ई की मात्रा होगी आगे, ई की मात्रा देख लीजिए किसमें लगी है, सी नंबर ऑप्शन है, फलानी प्लस आनय, इससे क्या बन गया, फलान्यानय। ठीक है, तो सही ऑप्शन यहाँ पर आपका सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा फाइव नंबर क्वेश्चन का। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, अच्छे से समझते रहिए, पूरे क्वेश्चंस को तैयार करते रहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, इत्यादि में संधि विच्छेद क्या होगा? इत्यादि का संधि विच्छेद आपको बताना है। हमने आपको फिर से बताया, या या के पहले आधा व्यंजन दिया गया तो या में आपकी ई की मात्रा देख लेनी है, और ई की मात्रा वाला आपको वर्ण शब्द एक ही दिख रहा है, इति प्लस आदि। ये तो बहुत इजी है, सभी लोगों को पता होगा। सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन होता है इसकी संधि का नाम याद रखने में, तो हमने आपको इसकी भी बहुत अच्छी ट्रिक बता दी है। यहाँ आपकी सीधे सीधे यण संधि हो जाएगी, इति प्लस आदि इत्यादि शब्द बन जाएगा, यण संधि का उदाहरण हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, वागदानम इत्यर्थ का संधि, क्या शब्द दिया गया, वागदानम, तो इसमें आपको संधि बतानी है। गा, और अगर इसका विच्छेद करेंगे तो क्या बन जाएगा, वाक प्लस दानम। ठीक है, वाक प्लस दानम, तो का जो है वो जब मिल जाता है तो वो किसमें, गा में परिवर्तित हो जाता है, हलंत वाले, जैसे वागीस था, वाक प्लस ईस वागीस। जब एक तरफ व्यंजन दिया गया, यानी कि ये किसका उदाहरण है, व्यंजन संधि का उदाहरण है। व्यंजन संधि के अंतर्गत कौन सी संधि है, लास्ट क्लास में आपको बताया था, जसत्व संधि यहाँ पर हो जाएगी, जसत्व संधि, और इसका आपको सूत्र भी हमने बताया था, याद होगा आप लोगों को। का गा में परिवर्तित हो जाए तो यहाँ पर आपकी जसत्व संधि होती है, व्यंजन संधि के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन, तत्र वोक्तम संधि विच्छेदः कथम। अब इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत आने लगे हैं दोस्तों। इसमें क्या होता है आपका, देखिए जल्दी से, इसमें दो जगह विच्छेद करना होता है। एक जगह आपकी अ की मात्रा लगी है, एक जगह ओ की मात्रा लगी है, यानी कि तत्र लगेगा सबसे पहले, फिर ए लगेगा, ए मिलकर के अ की मात्रा बना देगा, तो तत्रैव हो गया, और ओ उ है तो ओ बन जाएगा। तो तत्र वोक्तम यहाँ पर आपका सही नंबर ऑप्शन जो दिया गया है वो आपका ए नंबर ऑप्शन दिया गया है। चलिए बढ़ते की ओर। नाइन नंबर क्वेश्चन आपके सामने, तत् प्लस उत्संगे संधि कुरुत। तो इसमें आपको तत् प्लस उत्संगे से आपकी कौन सी संधि बनेगी आप लोगों को बताना है। आपको एक शब्द है, इसके पहले हमने बताया था हिंदी के अंतर्गत शुद्ध वाक्य करने के अंतर्गत, उसमें आपको तदोपरांत दिया था, तदुपरांत दिया था। तो उसमें हमने आपको बताया था तत् प्लस उपरांत, इससे क्या बन जाता है, तदुपरांत बन जाता है, यानी कि ऊ की मात्रा दा में लग जाती है। तो यहाँ पर सही आपका ऑप्शन बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। सेम टू सेम वैसा ही है, व्यंजन संधि के अंतर्गत आता है। तत् प्लस उत्संगे तदुत्संगे, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। वेरी गुड, सभी क्वेश्चंस को समझते रहिए और आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने दिया गया, देखिए क्या दिया गया, लकार का संधि विच्छेद क्या होगा। लकार बहुत अच्छा क्वेश्चन है और लकार का संधि विच्छेद होता है दोस्तों री प्लस कार, तो इससे क्या बन जाता है, लकार बन जाता है। आपका सही बिल्कुल आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर। यहाँ से आपके समास के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। सभी क्वेश्चंस को देखिएगा, कुछ टफ क्वेश्चन है, कुछ बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अव्ययीभावे च काले सूत्र क्या करता है, अव्ययीभावे च काले ये सूत्र क्या करता है बताइएगा जल्दी से। तो दोस्तों ये आपका काल समय से रिलेटेड है और जब इस प्रकार का सूत्र आ जाता है तो उसका अर्थ यहाँ पर होता है सह के स्थान पर सा का प्रयोग किया जाता है। काल के समय में जब सह आ जाता है तो सह के स्थान पर सा का प्रयोग किया जाता है। ये इस सूत्र के अंतर्गत आता है जो कि अव्ययीभाव समास का सूत्र है। अव्ययीभाव समास के अन्य भी कई सूत्र हैं। यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संस्कृत में समास कितने प्रकार के होते हैं? मुख्य रूप से आपको जब समास पढ़ाए गए थे तो हमने आपको पहले ही बताया था छह प्रकार के समास होते हैं। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जितने भी नाम आपको इंपॉर्टेंट समास के याद होंगे वो सब हो जाएंगे। पहले स्टार्टिंग करते हैं तत्पुरुष समास से, नंबर दो पर आता है कर्मधारय समास, नंबर तीन पर अव्ययभाव समास, नंबर चार पर द्वंद्व समास, नंबर पाँच पर द्विगु समास और नंबर छः पर आता है बहुव्रीहि समास। ये आपके छह समास होते हैं और ये आपके संस्कृत के समास के अंतर्गत आ जाते हैं। कहीं कहीं हिंदी में आपको चार समास देखने को मिलते हैं और उसमें तत्पुरुष समास के अंतर्गत दो प्रकार आ जाते हैं, लेकिन मुख्य रूप से समास आपके छह ही होते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जिस समास में पूर्व पद का अर्थ प्रधान होता है उसे क्या कहते हैं? पूर्व पद प्रधान होता है, पूर्व पद का अर्थ प्रधान होता है, ये आपको मैं पहले भी बताया था। तो उसे हम क्या कहते हैं, वहाँ हमारा कौन सा समास हो जाएगा? तो वहाँ आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। जिस समास में पूर्व पद का अर्थ प्रधान हो वहाँ आपका अव्ययीभाव समास होता है और पहला पद क्या हो, अव्यय पद हो।
अव्यय पद वे पद होते हैं जिनका अर्थ नहीं बदलता, लिंग पुरुष बदलने पर उन्हें कहते हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 14, नपुंसकत्व विधि करने वाला सूत्र कौन सा है? नपुंसकत्व विधि करने वाला सूत्र यानी कि नपुंसक शब्द के लिए, नपुंसक के अर्थ में कौन, नपुंसक लिंग के अर्थ में कौन से सूत्र, कौन सा हम समास प्रयोग करते हैं, यह आप लोगों को बताना है। चलिए बताइए जल्दी से, 14 नंबर क्वेश्चन का आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, तुरंत देखिए और आंसर करिए। तो 14 नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन दिया गया है, अव्ययीभावश्च, ये सूत्र लग जाएगा आपका नपुंसकत्व के लिए। और अयम नपुंसकम स्यात्, ये इसका सूत्र होता है जो कि इस अव्ययीभाव समास के अंतर्गत प्रयोग में लाया जाता है। बी नंबर ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 15, अधिगोपम समास होगा। अधिगोपम समास बताना है और सीधे सीधे जब आपको अधि दिया गया है, अधि हमारा क्या है, अव्यय पद है, और जब अव्यय पद दिया गया है तो आपको अव्ययीभाव समास कर देना है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों इनके समास विग्रह संस्कृत में बहुत अलग होते हैं, वो आप लोगों को याद करने हो अगर तो हमारी अगली क्लास में जरूर आइएगा, कुछ समास विग्रह आपको कराए जाएंगे। और पिछली क्लास में काफ़ी लोगों ने कमेंट्स किए थे, उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिए। काफ़ी लोगों ने कहा था टॉपिक पढ़ा दीजिए, तो दोस्तों आप लोग जैसे ही क्लासेस को प्रॉपर वे में देखने लगेंगे, डेली क्लासेस से जुड़ने लगेंगे, तुरंत आपको सभी टॉपिक फिर से कवर करा दिए जाएंगे, पढ़ा दिए जाएंगे। और पुरानी इंपॉर्टेंट क्लासेस के लिंक नीचे दिए गए, उनको जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन, कम से कम दो पदों का होना किसमें आवश्यक है? दो पदों का होना दोस्तों, दो वर्ण संधि से, संधि में प्रयोग किए जाते हैं और दो पद आपके समास में प्रयोग किए जाते हैं, तो यहाँ पर आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, समास किए गए पदों को क्या कहते हैं? समास किए गए पदों को हम किस नाम से जानते हैं? 17 नंबर क्वेश्चन है और इसके आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों? 17 नंबर क्वेश्चन का आपका सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो कौन सा ऑप्शन है, देखिए जल्दी से, ए नंबर ऑप्शन, सामसिक पद कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? सामसिक पद के नाम से जानते हैं समास किए गए पदों को। तो यहाँ पर आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बहुत से पदों को मिलाकर एक पद बन जाता है, किसमें बन जाता है? बहुत से पदों को मिलाने से जब एक पद बन जाता है, अलग-अलग पदों को जोड़कर पद बनाते हैं, संक्षिप्त रूप में बनाते हैं, तो उसे हम समास कहते हैं। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, पदों के मिलने की प्रक्रिया कहलाती है। पदों के मिलने की प्रक्रिया, पदों को जो हम मिलाते हैं तो वो समासन के नाम, समसन के नाम से जाने जाते हैं। समसन समासम, ये इसका सूत्र होता है, ठीक है, याद रखिएगा। समसन पदों के मिलने की प्रक्रिया को कहा जाता है संस्कृत में, याद रखिएगा दोस्तों। यहीं से आपका समास टॉपिक प्रारंभ होता है, सबसे पहले आपको यही बताया जाता है। अगला ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिएगा, नदी सूत्र क्या करता है बताइए जल्दी से। नदी भीष्म सूत्र क्या करता है, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, और इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। नदियों के साथ संख्या का समास करता है नदी भीष्म सूत्र। और ये आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। उम्मीद करते हैं पूरी क्लास क्लियर हो गई होगी। आज ही हमारे चैनल सफलता मंत्र को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और बताइए कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। दोबारा इस क्लास की रिवीजन के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अभी कुछ समय में आपको इसकी पीडीएफ अपलोड कर दी जाएगी। सभी लोग जुड़ते रहिए, क्लासेस को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। रात को नौ बजे आज पर्यावरण अध्ययन की क्लास होगी। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।